Hello everyone, welcome to my channel. आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे class 11th इंग्लिश की इलेक्टिव बुक वोवन वर्ड्स का third essay patterns of creativity, जो कि एस चंद्रशेखर ने लिखा है, उसका सेकंड पार्ट पढ़ेंगे। एक पार्ट हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, तो वो पार्ट अगर आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में मैंने प्लेलिस्ट का लिंक दिया है, वहाँ पर जाकर आप फर्स्ट पार्ट देखिए पहले, फिर सेकंड पार्ट को देखिएगा। और वीडियो शुरू करने से पहले आप इसके डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में जो भी वर्ड्स और इसके मीनिंग्स दे रखे हैं वो अच्छे से पहले नोट डाउन कर लीजिएगा, ताकि आपको ज़्यादा पढ़ने में दिक्कत ना आए। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हमने जहाँ तक पढ़ लिया था उससे आगे पढ़ेंगे आज। तो यहाँ पर हमने शैले का एक एग्जाम्पल लास्ट पढ़ा था, अब आज हम सेकंड एग्जाम्पल इसका पढ़ने वाले हैं। So the second example is from the Prometheus Unbound, which has been described by Herbert Read. अब जो इसका सेकंड एग्जाम्पल है शैले वाला, वो किस, वो कहाँ से लिया गया है? प्रोमेथ्यूज अनबाउंड से। प्रोमेथ्यूज इसमें एक कैरेक्टर है और इसे डिस्क्राइब किसने किया है, इसे एक्सप्लेन किसने किया है? हर्बर्ट रीड ने इसे एक्सप्लेन किया है। अब वो किस तरह एक्सप्लेन करता है इसे? As the greatest expression ever given to humanity's desire for intellectual light and spiritual liberty. अब लिबर्टी क्या होता है? लिबर्टी होती है आपकी स्वतंत्रता, स्पिरिचुअल यानी कि आत्मिक, आत्मा, स्पिरिट्स को आप आत्मा बोलते हैं या भूत बोलते हैं जो भी। इंटेलेक्ट यानी कि हमारा दिमाग और लाइट रोशनी होती है। तो मानवता की जो भी इच्छाएं हैं उसे सबसे ऊपर बताते हुए कहा है कि इसके लिए हमने, इसके लिए हमारी चीज़ें क्या काम करती हैं। एक तो हमारे दिमाग की जो रोशनी है वो अच्छे से काम करती है और हमारा जो मन है उसकी स्वतंत्रता होती है, वो हमें अनबाउंड करता है कि हम इसके लिए काम करें, तभी हम अपनी इच्छाओं को पूरा कर पाते हैं। और अब सेकंड एग्जांपल में क्या बताते हैं, that the lightning is a slave, heaven's utmost deep gives up her stars and like a flock of sheeps they pass before his eye and numbered and roll on. तो अभी सेकंड एग्जांपल में कहते हैं कि जो रोशनी है, अभी साइंस को डिनोट करते हुए कह रहे हैं कि जो रोशनी है वो तो क्या है, वो एक SLAVE है, यानी कि वो एक गुलाम सी है। और उसके अलावा क्या कहते हैं, रोशनी या बिजली भी कह सकते हैं हम इसे। और जो स्वर्ग हेवन की गहराइयाँ हैं उसके अंदर तो तारे हैं, मतलब उसके डीप में, सबसे ज़्यादा डीप में तारे हैं। और ये तारे जो हैं किस तरह पास कर रहे हैं, जैसे कोई फ्लॉक ऑफ शीप्स होता है, जैसे भेड़ों का झुंड होता है ना, उसकी तरह आंखों के आगे से निकल रहे हैं और उन्हें काउंट भी किया जा रहा है। The tempest is his steed, और जो तूफान है वो क्या है, उसकी स्टीड है, यानी कि उसकी गति है। ही STRIDES द एयर और and the ABYSS shouts from her depth laid bare, heaven hast thou secrets man unveils me I have none. अब आगे ये कहते हैं the tempest is the steed he strides the he strides the air, यानी कि ये जो तूफान है उसकी बहुत ज़्यादा गति जो है वो तेज़ है, वह हवा से टकराता है और साइंस जो है ये तूफान की गति पर ही लुढ़क रहा है। उसके अलावा जो इसका हम कह सकते हैं अबायस का एक MEANING होता है, अबायस को हम कह सकते हैं एक तो या तो रसत रसातल कह सकते हैं या फिर इसे हम कह सकते हैं जो आपका APPOSITE होता है इसका हेवन का, जिसे हम कहते हैं पताल, पाताल लोक। तो जो पताल है उसके बारे में कह रहे हैं कि पताल है उसकी गहराई से इसकी आवाज़ें आती हैं कि हे स्वर्ग, हेवन, हैस्ट दोज, हैस्ट का क्या MEANING होता है हैज़, और दाऊ का MEANING होता है you, हैस्ट दो सीक्रेट्स, यानी कि क्या तुमने मुझसे कोई भेद रखा है, यानी कि कुछ ना कुछ मुझसे छुपाया है। मैन अनविल्स मी, मैन जो है वो इंसान जो है वो मुझे खोल रहा है। I have none, हालांकि मेरे पास कुछ नहीं है फिर भी इंसान मुझे खोल रहा है, यानी कि साइंस में और खोजें करता जा रहा है, हालांकि मेरे पास अभी कुछ भी नहीं है। अब आगे क्या कहते हैं, let me turn to a slightly different aspect of the matter. अब ये कहते हैं कि अब मैं दूसरे मैटर पर बात करूंगा, यानी कि दूसरे मैटर पर मुझे बात करने दो। What are we to make of the following confession of Charles Darwin, कि आगे चार्ल्स डार्विन का एक कन्फेशन आ रहा है उसके बारे में अब हम क्या कहेंगे। तो ये आगे चार्ल्स डार्विन का एक कन्फेशन है, up to the age of thirty और beyond it poetry of many kinds such as the works of Milton, Gray, Byron, Wordsworth, Coleridge and Shelley give me great pleasure. अब ये आगे चार्ल्स डार्विन कहते हैं कि लगभग तीस साल की एज तक या इसके नज़दीक तक मेरे को पोइट्री ने बहुत ही अच्छा आनंद दिया है, जैसे कि मिल्टन की, ग्रे की, बायरन की, वर्ड्सवर्थ, कॉलरिज, शैली, इन सब की पोइट्रीज़ को पढ़ के मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा है। And even as a school boy I took intense delight in Shakespeare, specially historical plays. और स्कूल बॉय के रूप में, यानी कि जब मैं बच्चा था, स्कूल में पढ़ता था, तब तो मैंने शेक्सपियर के जो प्लेज हैं उनमें बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट लिया है। और जो हिस्ट्री से रिलेटेड थे, यानी कि जो हिस्ट्री से, इतिहास से जुड़े हुए थे, उनमें तो मैंने काफ़ी ज़्यादा आनंद आनंद महसूस किया। I have also said that formerly pictures give me considerable and music very great delight. इसके साथ साथ ये कहते हैं कि जो ऐतिहासिक फॉर्मरली पिक्चर्स, यानी कि इतिहास की पिक्चर्स हैं जो भी, और उसका जो म्यूज़िक है उससे मुझे बहुत ज़्यादा आनंद मिलता है, यानी कि हिस्ट्री से रिलेटेड जो भी ये पिक्चर्स देखते थे उससे ना काफ़ी ज़्यादा अच्छा फील होता था। बट नाउ, लेकिन अब क्या है, for many years I can not endure to read a line of poetry. I have tried lately to read Shakespeare and found it so intolerably dull that it nauseated me. अभी आगे बताते हैं, लेकिन अब कई सालों से क्या हो रहा है, मैं पोइट्री की एक भी लाइन अच्छे से नहीं पढ़ पा रहा हूँ। अब बहुत ज़्यादा समय भी नहीं हुआ इतना कि मैंने शेक्सपियर पढ़ने की ट्राई भी की थी, लेकिन खुद को इसमें अनकंसिडरेबल महसूस किया, यानी कि उसको पढ़ने में सक्षम नहीं पाया। और वहीं पर मुझे क्या होने लगा, घबराहट सी होने लगी। I have almost lost my taste for pictures और म्यूज़िक। अभी आगे बता दें कि मैंने लगभग अपना जो पिक्चर्स में या म्यूज़िक में इंटरेस्ट था वो सारा का सारा खो दिया है। My mind seems to have become a kind of machine for grinding general laws out of large collection of facts, but why this should have caused the atrophy of that part of brain alone on which the higher taste depends, I cannot conceive. अब आगे ये क्या बताते हैं कि मेरा दिमाग अब किस तरह काम कर रहा है, एक मशीन की तरह काम कर रहा है, यानी कि काफ़ी सारे बड़े बड़े कलेक्शंस में से, फैक्ट के बड़े बड़े कलेक्शंस में से मेरा दिमाग सिर्फ जनरल लॉज यानी कि जो सामान्य से नियम है उन्हीं को उठा रहा है, और जो मतलब उसके अलावा जो हमें हमारे मन को चीज़ें पसंद होती हैं उसे तो क्या है दिमाग छोड़ता ही जा रहा है, उसे पीछे ही छोड़ रहा है। और इस बात का मुझे बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा कि हम हमारे जिसमें इंटरेस्ट होता है वो क्यों छूट जाता है। अब इसमें डायरेक्ट डायरेक्ट क्या बताया गया है कि जैसे हम बच्चे होते हैं तो हमारे काफ़ी सारे इंटरेस्ट होते हैं कि मैं ये बनूंगा, वो करूँगा, मैं म्यूजिशियन बनूंगा, मैं एक्टर बनूंगा, ये करूँगा। लेकिन जैसे जैसे बड़े होते हैं, जिम्मेदारियाँ आती हैं, तो हम अपने कामों में बिजी हो जाते हैं, इंटरेस्ट को भूल ही जाते हैं, हमारे दिमाग जो है उन्हें नेगलेक्ट करने लग जाता है। तो यही यही चीज़ जो है यहाँ पर बताई गई है। और consider this, Faraday discovered the laws of electromagnetic induction and his discoveries led him to formulate concepts such as lines of force and fields of force which were foreign to the uh, then prevailing modes of thoughts. अब आगे फराडे के बारे में बताते हैं कि फराडे ने अपना जो विद्युत का जो चुंबकीय प्रक्रिया का नियम था उसकी खोज की थी, और अपनी जो जो भी उसने खोज की थी लाइन ऑफ फोर्स की और फील्ड ऑफ फोर्स की, उसके विचारों को तो उन्होंने अपने अकॉर्डिंगली रिप्रेजेंट किया था, लेकिन उस टाइम के जो लोग थे या फिर साइंटिस्ट थे उनसे ये सारी चीज़ें मतलब अभी अनजान थी, अभी वो उसे समझ नहीं पाए थे इन सभी चीज़ों को। They were in fact looked ASKANCE by many of his contemporaries. और तब क्या हुआ, उनके जो साथी थे उन्होंने उसे एक अलग ही नज़र से देखा कि ये कहीं अपने दड़े तो नहीं मारे जा रहा, अपना ही टाइम पास किए जा रहा है, हमें बुद्धू बना रहा है। But of Faraday's ideas Maxwell wrote with prophetic discriminant DISCERNMENT. लेकिन इसके बारे में भी फराडे ने कुछ ना कुछ अपने विचार जो है वो भविष्यवाणी करते हुए बता दिए थे। अब आगे मतलब सॉरी फराडे के जो आइडियाज़ थे उस पर मैक्सवेल ने कुछ लिखा था, तो ये आगे मैक्सवेल की लाइंस हैं that the way in which Faraday made us uh, made use of his idea of the lines of force in coordinating the phenomenon of electromagnetic induction shows him to have been in reality a mathematician of a very high order.
अब इसमें मैक्सवेल ने फराडे की तारीफ़ की है इन फ्यूचर के लिए कि जिस तरह से फराडे ने अपने लाइन ऑफ फोर्स से जो विद्युत चुंबकीय प्रक्रिया यानी कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का जो भी कोरिलेशन बताया है, वास्तव में क्या चीज़ दिखा रहा है कि ये आने वाले टाइम में बहुत बड़े मैथमेटिशियन बनने वाले हैं या बहुत ही बड़े मैथमेटिशियन हैं, ये भी कह सकते हैं हम। One from whom the mathematicians of the future may derive valuable and fertile methods. और आगे ये भी लाइन करते हैं, भविष्यवाणी करते हुए कह रहे हैं कि हो सकता है कि ये इतने बड़े मैथमेटिशियन गिने जाएं कि आने वाले जो भी मैथमेटिशियन होंगे आने वाले फ्यूचर के, वो इनके नियमों से अपने नियम बनाएं। We are probably, probably ignorant even of the name of science which will be developed out of the matrix uh, materials we are now collecting. अब आगे मैक्सवेल क्या बताते हैं कि हम अभी उस साइंस से अनजान है, पूरी तरह से अनजान है जो कि आने वाले समय में डेवलप होने वाली है। आज के समय हम जो मटेरियल इकट्ठे कर रहे हैं, आने वाले समय में साइंस इनको यूज़ करे, ऐसा भी हो सकता है। When the great philosopher next after Faraday makes his appearance. और ये ऐसा कब होगा? जब फराडे के बाद आने वाले और भी फिलोसोफर या साइंटिस्ट होंगे वो इस पर अपने एक्सपेरिमेंट करेंगे, यानी कि यहाँ पर उन्होंने साइंस की तारीफ कर दी मैक्सवेल ने। And yet when Gladstone, the Chancellor of the Exchequer, interrupted Faraday in his description of work on electro, uh, electricity by the impatient inquiry. अब आगे एक ग्लैडस्टोन नाम से कोई बंदा होता है, वो इस पर अपने व्यूज़ दे देता है। अब ग्लैडस्टोन क्या कहता है इसके बारे में? ग्लैडस्टोन उस टाइम के पोइट थे, पहले के टाइम के, मतलब फराडे के टाइम के ही। तो उन्होंने इसके बारे में इनसे कोई ना कोई मतलब दखल अंदाज करते हुए, और इन्होंने कोई भी पेशेंट नहीं हो रही थी, तो इन्होंने इम्पेशेंटली इनसे पूछ लिया, but after all what use is it, लेकिन इसका क्या यूज़ है? और इसके जवाब में फराडे ने क्या कहा, why sir there is every probability that you will soon be able to tax it. अब इसमें हमारे जो फराडे साहब हैं उन्होंने इसका जवाब दे दिया कि क्यों सर, क्यों नहीं हो सकता ये, क्यों ये यूज़ में नहीं आ सकता? हो सकता है आने वाले टाइम में आप इस पर कर लगा दें, टैक्स लगा दें, हो सकता है क्या आप लगाएंगे लगाएंगे। And Faraday's response has always been quoted most approvingly. और फराडे का जो रिस्पॉन्स होता है वो हमेशा ही पॉजिटिव वे में ही लिया जाता है, यानी कि उसको अप्रूविंगली ही लिया जाता है। तो ये इनकी लाइंस जो है ये काफ़ी ज़्यादा फेमस होगी। Now it seems to me that to Darwin's confession and to Faraday's response, what Shelley has said about the cultivation of the sciences in his defense of poetry is APPOSITE. अब आगे ये और बात कह देते हैं, मतलब काफ़ी शानदार बातें कही हैं इसमें। तो आने वाले ये जो मतलब अभी डार्विन का कन्फेशन हमने प्रीवियस पेज पर पढ़ा, उसके अलावा फराडे का जो भी रिस्पॉन्स है, and what Shelley has said about the cultivation of sciences in his defence of poetry is APPOSITE. और उसके अलावा जो भी शैली का जो भी इस पर रिस्पॉन्स है वो APPOSITE है, यानी कि वो भी उचित है, जो कि इन्होंने डिफेंस ऑफ पोइट्री में, आगे वाली पोइट्री में हमें बताया है। तो ये साइंस के कल्टीवेशन के बारे में, यानी कि उस कल्टीवेशन वैसे तो साइंस में यूज़ होता है जुताई के लिए, यानी कि हम खेतों की जुताई करते हैं उसके लिए यूज़ होता है। तो उसी के बारे में कह रहे हैं कि साइंस का किस तरह से कटाव हो रहा है उसके बारे में ये बात करेंगे अब। So the cultivation of those sciences which have enlarged the limits of the empire of man over the external world has for want of the poetic uh, poetic faculty proportionally circumscribed those of the internal world. अब ये आगे बताते हैं कि साइंस की जो जुताई हो रही है, कटाई हो रही है, हालांकि which have enlarged the limits of the empire of man over the external worlds. हालांकि साइंस तो क्या कर रहा है, वो बाहर की दुनिया से सभी को जोड़ रहे हैं, यानी कि इंसान को जोड़ रहे हैं, यानी कि इंसान अब खोज करता ही जा रहा है इस पृथ्वी से भी बाहर निकल कर, लेकिन फिर भी क्या है, उसकी जुताई हो रही है, उसका कल्टीवेशन हो रहा है, उसकी कटाव कटाई हो रही है, has for want of the poetic faculty. और ये कटाई किस वजह से हो रही है, पोइटिक फैकल्टी के लिए, यानी कि जो पोइटेस्ट पोइटिस्ट की कमी हो रही है उसकी वजह से ऐसा हो रहा है। Proportionally circumscribed those of internal worlds. और इस वजह से क्या है, साइंस अपने बाहर की दुनिया से तो जुड़ रहा है, लेकिन उससे कटता भी अंदर की दुनिया से कटता जा रहा है। And man having enslaved the elements remain himself a slave. और ये बहुत ही शानदार बात इन्होंने बताई है कि इंसान जो है, हालांकि वो इंसान आ, इन एलिमेंट्स को, जो भी तत्व की खोज कर रहा है, उसे अपना गुलाम बनाना चाह रहा है, लेकिन वो खुद ही इनका गुलाम बनता जा रहा है। ऐसी बात भी इन्होंने बता दी है। Lest you think that Shelley is not sensitive to the role of technology in modern society, let me quote what he has said in that connection. अब आगे क्या बताते हैं कि इससे पहले कि आप ये सोचें कि शैली जो है वो आधुनिक संसार से या फिर जो टेक्नोलॉजी है उसको लेकर ही ज़्यादा संवेदनशील नहीं रहे होंगे या सेंसिटिव नहीं रहे होंगे, तो इसके बारे में भी मैं आपको कुछ ना कुछ बताना चाहता हूँ, ये आगे कहते हैं। तो अब ये क्या बताते हैं आगे, that undoubtedly the promoters of utility in this limited sense have their appointed office in society. अब ये कहते हैं यूटिलिटी जो हमारी यूज़ होने वाली चीज़ें होती हैं, तो उसको बढ़ावा देने वाले जो भी लोग होते हैं इन द लिमिटेड सेंस, यानी कि सीधी सीधी बात में क्या कहते हैं, have their appointed office in society, यानी कि जो भी इन चीज़ों को बनाते हैं लोग, उन सभी का इस संसार में, सोसाइटी में, समाज में कोई ना कोई नाम तो है ही। They follow the footsteps of poets, और वो सभी क्या करते हैं, इन पोइट्स के ही पद चिन्हों पर चलते हैं, यानी कि इनको फॉलो करते हैं, and copy the sketches of their creations into the book of common life. और वो क्या करते हैं, इनके स्केचेस को, यानी कि इन, इनकी क्रिएटिविटी को क्रिएट कॉपी करते हैं, पोइट्स की क्रिएटिविटी को, और फिर क्या है, कॉमन लाइफ की बुक में ही उसे छाप देते हैं, यानी कि उस पर अपना नाम ले, ले लेते हैं। They make space and give time. अब ये क्या है, इसमें अपनी जगह भी बना लेते हैं, अपना टाइम भी देते हैं और अपना नाम भी बना लेते हैं।
Now Shelley's A Defence of Poetry from which I have just quoted is one of the most moving document in all English literature. अब ये आगे बताते हैं कि शैली की जो अ डिफेंस ऑफ पोइट्री है उसका इंग्लिश लिटरेचर में एक बहुत बड़ा नाम है, यानी कि काफ़ी ज़्यादा फेमस है इंग्लिश लिटरेचर में। Now W B Yeats called it the PROFOUNDEST essay on the foundation of poetry in English language. और जो डब्ल्यू बी यीट्स हैं उनका क्या कहना है कि ये जो मतलब इनके जो साहित्य इंग्लिश लिटरेचर में जो भी पोइट्री की नींव है वो इसी को मान सकते हैं हम, इनके ऐसे को ही मान सकते हैं जो अभी हमने पढ़ा ऊपर, ये वाला जो हमने शैली का डिफेंस ऑफ पोइट्री का थोड़ा सा पार्ट पढ़ा है उसे हम इसका एक उसकी एक नींव मान सकते हैं, एक फाउंडेशन मान सकते हैं पोइट्री की। The essay should be read in its entirely but allow me to read a selection. अभी आगे कहते हैं कि हालांकि हमें इसको पढ़ना तो पूरा चाहिए अच्छे से, लेकिन अभी मैं इसका एक चुनिंदा पार्ट ही, एक सेलेक्ट किया हुआ पार्ट ही पढ़ना चाहूँगा। तो ये सेलेक्ट किया हुआ पार्ट है ये वाला जो हम आगे पढ़ने वाले हैं। Now poetry is the record of the best and happiest moment of the happiest and the best minds. अब ये पोइट्री की तारीफ़ कर रहे हैं यहाँ पर, जो शैली है उन्होंने ये पोइट्री के बारे में बताया। हालांकि आपने ये चैप्टर में देखा होगा शुरू शुरू में शेक्सपियर और शेक्सपियर के बारे में आया था शुरू में बस ज़्यादा, लेकिन अब उसके बाद शैली के बारे में है, शैली के रिप्लाईज़ के बारे में है, मतलब शैली को किस किस ने रिप्लाई किया या उससे रिलेटेड ही सारी चीज़ें हैं। तो मेनली इस चैप्टर में शैली, साइंस और पोइट्री को ही हाईलाइट किया गया है। तो इसमें पोइट्री को क्या बताते हैं, poetry is the record of the best and happiest moments of the happiest and best minds. अब यह पोइट्री को बताते हैं कि पोइट्री जो है वो अच्छे अच्छे दिमागों का, यानी कि जो शांत और शानदार और खुश मिजाज दिमाग हैं, उनके खुश मिजाज और शांत और अच्छे अच्छे मोमेंट्स का रिकॉर्ड है। यानी कि जो बंदा शांत है और उनकी जो हैप्पीएस्ट मोमेंट है, बेस्ट मोमेंट्स है, उसका रिकॉर्ड है poetry. Poetry thus makes immortal all that is best and most beautiful in the world. हालांकि पोइट्री क्या करती है, दुनिया में जो भी अच्छी अच्छी चीज़ें हैं उनका एक रिकॉर्ड तो बनाती है, लेकिन उसे नश्वर बना देती है, इमॉर्टल बना देती है, यानी कि एक किताब में छपा हुआ रह जाता है, वो रियल लाइफ में नहीं दिखता फिर हमें। It arrests the vanishing apparitions which haunt the interlunation of life. और ये आगे बताते हैं कि इस दुनिया में जो विलुप्त होती चीज़ें हैं और जो भी गायब हो रहा है, गायब होती चीज़ें, जैसे हिस्ट्री में हमने पढ़ा होगा सिंधु सभ्यता के बारे में, आपने ज़्यादातर पढ़ा ही होगा, सिक्स या टेंथ के अंदर आ जाती है चीज़ें। तो सिंधु सभ्यता अब लुप्त तो हो चुकी है, लेकिन उसके बारे में हम हिस्ट्री में पढ़ते ही हैं कहीं ना कहीं, तो हमें उसके बारे में जानकारी मिलती है। तो उसी तरह पोइट्री को भी कंपेयर कर रहे हैं कि पोइट्री जो है इन सभी मोमेंट्स को कैप्चर तो कर लेती है, और जो पहले की चीज़ें जो गायब हो रही हैं वो हमें कहीं ना कहीं कष्ट ज़रूर देती हैं, लेकिन इनसे हमें थोड़ी तसल्ली मिल जाती है पढ़कर। तो वही चीज़ें यहाँ पर बताना चाह रहे हैं।
Now poetry is indeed something divine. अभी आगे पोइट्री को बताते हैं कि पोइट्री जो है कहीं ना कहीं एक अलौकिक चीज़ है, एक दिव्य, एक सुंदर, एक बहुत ही शानदार चीज़ है। It is at once the centre and circumference of knowledge. और आगे क्या बताते हैं कि ये एक तरह से तो ज्ञान का केंद्र भी है और साथ ही साथ उसकी परिधि का भी काम करती है, मतलब सेंटर का भी काम कर रही है, सरकमफ्रेंस का भी काम कर रही है। It is that which comprehends all science. और ये ऐसी चीज़ है जो पूरी विज्ञान, पूरी जो साइंस है उसी, उसको निहित कर लेती है अपने में, यानी कि उसको कवर कर लेती है। And that to which all sciences must be referred. और ये ऐसी चीज़ भी है जिससे कि हर एक साइंस की चर्चा भी की जाए। It is at the same time the root and blossom of all other system of thought. और उसी टाइम पर ये साइंस का जो मतलब साइंस को कवर करने के साथ साथ पोइट्री का करती है, पोइट्री इसकी रूट भी बन जाती है and blossom of other systems of thought. और हमारे जो भी थॉट्स हैं उनको अच्छे से खिलाती भी है, यानी कि उनकी व्यवस्थाओं को, उन सभी को, उनका एक एपिक सेंटर है, एक जड़ है उसकी, ये कह सकते हैं हम। Now poets are hierophants of an unapprehended inspiration, the mirrors of the guided shadows which futurity cast upon the present. अब ये आगे कवि के बारे में, पोइट्स के बारे में बताते हैं कि पोइट्स जो है वो क्या हैं, अबूझी सोच के आचार्य। आचार्य यानी कि हम टीचर्स कह सकते हैं। तो पोइट्स जो हैं वो अबूझी सोच के आचार्य होते हैं, यानी कि एक तरह से वो टीचर हैं जिनकी सोच जो है वो अपार है, कहीं एंड ना होने वाली है। उसके अलावा ये क्या कहते हैं कि ये एक तरह से मिरर का काम करती है। किस तरह से कि जो हमारे प्रेजेंट में होते हुए भी हमें भविष्य में यानी कि फ्यूचर में सोचने पर मजबूर कर देती है। इस तरह से एक मिरर का काम कर देती है ये। The word which expresses what they understood not. अब इस लाइन को समझिए, अंडरस्टूड नॉट लिखा है, इसको आप थोड़ा सा कंफ्यूज भी हो रहे होंगे। तो ये एक्चुअल में लाइन ऐसी होनी चाहिए थी that the words which expresses what they don't understand, लेकिन इसको डू की जगह डायरेक्टली अंडरस्टैंड नॉट लिख दिया है इन्होंने। ये पॉइंट ने ही लिखा है तो इसे हम चेंज नहीं कर सकते हैं। तो आगे बताते हैं कि ऐसे शब्द जो उन शब्दों को व्यक्त करते हैं यानी कि उनको एक्सप्लेन करते हैं, ऐसे वर्ड्स भी हैं। The trumpets which sing to battle, अब ऐसे नगाड़े जो युद्ध में, बैटल्स में यूज़ किए जाते हैं। And feel not what they inspire, और ऐसी चीज़ें भी हैं यानी कि जो मतलब दूसरों को तो इंस्पायर कर देती हैं, यानी कि पोइट्स जो लिखते हैं उससे कई चीज़ें, कई लोग इंस्पायर भी होते हैं, लेकिन पोइट्स इन चीज़ों को ज़्यादा फील नहीं करते हैं। The influence which is moved not moved not but moves, और एक ऐसा इन्फ्लुएंस यानी कि एक ऐसा प्रभाव भी है जो खुद तो नहीं हिलता है लेकिन दूसरों को हिला देता है, यानी कि पोइट जो है वो खुद तो लिख के अपना नक्की हो जाते हैं, लेकिन उससे क्या आने वाले वर्ल्ड में, आने वाली दुनिया में कई लोग कई चीज़ें ऐसे बिखर सी जाती हैं, हिल भी जाती हैं काफ़ी ज़्यादा। Poets are unacknowledged legislators of the world. अब ये पोइट्स को काफ़ी ऊंचा बता रहे हैं कि पोइट जो है वो एक तरह से अधिकारी के रूप में है, एक अनौपचारिक विधायक के रूप में है दुनिया के, यानी कि वो इन पर एक तरह से अलग ही तरह से राज कर रहे हैं कहीं ना कहीं।
On reading Shelley's A Defense of Poetry, the question instantly occurs why there is no similar A Defense of Science written by a scientist of equal endowment. अब ये आगे एस चंद्रशेखर और क्या बोलते हैं कि शैली की जो ए डिफेंस ऑफ पोइट्री की जो कुछ सिलेक्शन है वो हमने अभी पढ़ा है, तो इसको पढ़ते ही एक दिमाग में हमारे क्वेश्चन जरूर आता है कि ये डिफेंस ऑफ पोइट्री तो है कहीं ना कहीं, लेकिन इसको इक्वली कहीं ना कहीं कंपेयर करने के लिए अ डिफेंस ऑफ साइंस किसी साइंटिस्ट ने क्यों नहीं लिखा। Perhaps in raising the question I have in part suggested an answer to the one I have repeatedly asked during the lecture. और इसी के साथ ये आगे बता देते हैं कि कहीं ना कहीं मैंने इस चैप्टर में इसको एक्सप्लेन करते हुए अपने लेक्चर में कहीं ना कहीं इसका जवाब खुद ही दे दिया है कि क्या चीज़ बेटर है या क्या चीज़ नहीं है। तो मतलब ये शुरू में जो क्वेश्चन पूछ रहे थे एंड में कहते हैं कि मैंने कहीं ना कहीं ये सारी चीज़ें बताते हुए इसका आंसर आपको दे ही दिया है। तो एस चंद्रशेखर की ये स्टोरी थी, अच्छी स्टोरी है। और शानदार चीज़ मेरे को क्या लगी, इसका जो लास्ट वाला पार्ट है, ये वाला, ये जो इनकी जो सेलेक्टिव पोइट्री है, ये चीज़ मेरे को काफ़ी अच्छी लगी है। तो इसे आप एक दो तीन बार अच्छे से पढ़ लीजिएगा, एक बार में समझ में आने वाली है नहीं चीज़, तो इसको आप अच्छे से दो तीन बार पढ़िएगा, वीडियो को देख लीजिएगा, फर्स्ट पार्ट भी देखिएगा इसका, ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए। बाकी हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। एक डिस्क्रिप्शन में ये चेक कर लीजिएगा इसके वर्ड MEANING, क्योंकि वर्ड MEANING के बिना ये समझ में आने वाली चीज़ है नहीं, और इतना टाइम है नहीं कि मैं इसके वर्ड MEANING साथ साथ एक्सप्लेन करूं, इसलिए मैंने डिस्क्रिप्शन में लिख दिए थे इसके वर्ड MEANING. तो वहाँ से आप एक नोटबुक में नोट कर लीजिएगा और पढ़ते टाइम साथ साथ चेक कर लीजिएगा। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ, नेक्स्ट एसे के साथ। तो tata, bye bye, thank you, जय हिंद।